कि आप कितने पैसे लोगे, मतलब कि क्या हम इसमें थोड़ा सा मोल भाव कर सकते हैं। जाहिर सी बात है उसमें ऐड नहीं आएगा, ठीक है, ऐड नहीं आएगा तो उसके पैसे नहीं बनेंगे। एज सिंपल एज होता है कि अनलिस्टेड लिंक क्या होती है भाई। सो वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है कि आपका जो चैनल है ऑफ द टाइम आपको Integratedvideo का no collab. Hi guys, welcome back to my channel. I hope you guys are safe and doing great. So आज की वीडियो होने वाली है मोस्ट अवेटेड वीडियो, बिकॉज मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ all about shorts video, plus मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ all about YouTube terms. So ये वीडियो आई डोंट नो कब से पड़ी हुई है एंड मुझे खुद ही नहीं पता कि मैं किस कारण से ये वीडियो नहीं कर पा रही थी, बट नहीं कर पा रही थी। बट यार आज मैंने सोचा मैं किसी भी हालत में ये वीडियो आप लोग को दूंगी, बिकॉज मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे related to shorts video, YouTube term and आप ये वाली वीडियो कब लाओगे सबसे ज़्यादा तो मुझे इस पर क्वेश्चन आ रहे थे। सो गाइज मुझे लगा कि नहीं आज तो मैं ये वीडियो करके ही रहूँगी चाहे कुछ हो जाए। सो गाइज इसलिए देखो मैंने शॉर्ट, अ, shorts का जो लोगो है वो भी मैंने पीछे रख लिया है ताकि यू नो वो वाइब आए कि यस shorts वीडियो का के बारे में आज मैं बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं एंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to my channel guys, it would mean a lot to me. And now let's get started.
Guys, skin problem में एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जो कि है साइंस ऑफ एजिंग। काफ़ी लोगों को ये ट्वेंटीज़ में भी दिखने लगती है, नॉर्मली ये थर्टीज़ के बाद ही दिखती है। सो गाइस, मैं यूज़ कर रही हूँ रिसेंटली लोटस हर्बल्स का youth R X anti ageing range. Guys, इसमें सबसे पहले मेरे पास है लोटस हर्बल्स का youth R X youth activating serum plus cream. ये कुछ इस तरीके का दिखता है। गाइस, इसकी जो पैकेजिंग है ना वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, एकदम रिच लुक देती है। एंड गाइस, अगर मैं बात करूँ इसके टेक्सचर का तो इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा थिक है। जो बाकी सीरम्स होते हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा रन-, रनिंग कंसिस्टेंसी के होते हैं, बट ये ऐसा नहीं है। बट गाइस, ये बहुत ही जल्दी आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है, नॉन स्टिकी है एंड नॉन ऑयली भी है। देन मैं इसे अपने फिंगर टिप में लेके एंड अपने पूरे फेस पे अपवर्ड्स की तरफ अच्छे से इसे मसाज करते हुए अप्लाई करूंगी। गाइस, इसमें है जिंजर एंड जिनसिंग की गुडनेस जो कि आपके स्किन की इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करता है एंड आपकी स्किन को यंगर एंड स्मूदर बनाने में हेल्प करता है। And also guys, it works on regenerating the skin cells and provide optimum hydration to the skin while also combating the signs of ageing. Next मैं यूज़ कर रही हूँ लोटस हर्बल्स का youth R X anti ageing transforming cream. This is how it looks like. बात करें इसके टेक्सचर एंड कंसिस्टेंसी की तो ये भी थोड़ा सा थिक है बट बहुत ही जल्दी आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है, नॉन स्टिकी है एंड नॉन ऑयली भी है। अब मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। सो फेस में डॉट डॉट करके मैं इसे नॉर्मल मॉइस्चराइजर के जैसे अप्लाई कर रही हूँ, यू कैन सी। एंड मैं इसे अप्लाई करूँगी एंड उसके बाद थोड़ा सा यू नो अपवर्ड मोशन में इसे थोड़ा सा ना मसाज भी करती जाऊंगी। इसमें भी आपको जिंजर एंड जिनसिंग की गुडनेस मिल जाएगी, जो कि आपकी स्किन की इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है एंड आपकी स्किन को यंगर एंड स्मूदर बनाने में हेल्प करता है। You can see guys कितने जल्दी ये मेरे स्किन पे एब्जॉर्ब हो गया and you can see the visible result. अभी मेरा फेस कितना ज़्यादा you know glowy and fresh and smooth दिख रहा है। Next I have this Lotus Herbals की Youth R X anti ageing nourishing night cream. This is how it looks like. ये छोटी सी डब्बी है गाइस, बट ट्रस्ट मी ये छोटी सी डब्बी में बहुत ही मैजिकल प्रोडक्ट है। बात करें इसकी कंसिस्टेंसी फार्मूला की, so it is also a little thick formula, but काफ़ी जल्दी आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है, नॉन स्टिकी है एंड नॉन ऑयली भी है। नेक्स्ट मैं इसे अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई करूँगी एंड एज ऑलवेज थोड़ा सा मसाज भी करूँगी। कोई भी आप प्रोडक्ट अप्लाई करो उसे थोड़ा सा ना मसाज करते हुए अप्लाई करो ना, तो वो ज़्यादा अच्छे से आपकी स्किन पे ना पेनिट्रेट हो जाती है। It comes with the goodness of Geniplex Youth Compound derived from the potent natural ingredients, clinically proven for the accelerated lifting, firming and skin elasticity. Guys, इन सारे प्रोडक्ट्स के जो फ्रेगरेंस है ना वो एकदम इसके नेम के जैसे ही है, लाइक lotus Herbals. तो इसमें जो फ्रेगरेंस है ना वो एकदम हर्ब की इसमें फ्रेगरेंस है, जैसे कि फूल पत्तियों वाली जो फ्रेगरेंस होती है ना वो वाली है इसमें। एकदम फ्रेश एंड सूदिंग टाइप की फ्रेगरेंस जो होती है वो है। Guys, these all products are free from harmful chemicals and suitable for all skin type. And if you are interested to purchase, you can use my coupon code which is LOTUSHINE10, जिससे आपको मिलेगा 10% का ऑफ। एंड गाइस, इतना ही नहीं, मैं बताना भूल गई आपको, इसके साथ ये वाला बैग भी मिलता है जिसमें आप ये सारे प्रोडक्ट्स बहुत ही आसानी से रख सकते हो एंड रख के कहीं भी ट्रैवल कर सकते हो। एंड ये बैग जो है ऑर्गेनिक टाइप का ही लग रहा था, काफ़ी अच्छे से आपके सारे प्रोडक्ट्स इसमें आ जाएंगे एंड आप इजीली इससे ट्रैवल कर सकते हो। लिंक एंड साइट डिटेल आपको मिल जाएगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, so don't forget to check that out.
Okay guys, तो सबसे पहले मैं है ना आप लोग के सारे क्वेश्चंस निकाल लेती हूँ कि आप, आप लोगों ने क्या क्या क्वेश्चंस किए थे related to shorts video. Plus मैं, मैंने अपनी तरफ से जो आप लोगों को बताना चाहा है वो मैंने अपनी डायरी में नोट कर लिया है, मैं आपको वो भी बताऊंगी। You know extra थोड़ा सा नॉलेज जितना मुझे है उतना मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। ये सारे क्वेश्चंस बहुत सारे हैं एक्चुअली। सो इनमें से ना मोस्टली क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने ना लिख के रख लिए हैं। Okay guys, let's start with YouTube terms. So क्योंकि ये वीडियो मैंने पहले बोला था कि मैं इससे भी पहले डालने वाली थी, सो मैंने सोचा क्यों ना पहले से बताऊं। एंड वो थोड़ा बहुत छोटा सा ही है, आपको लोग को ज़्यादा you know time नहीं लगेगा। एंड अगर आपको ये नहीं देखना है तो आप स्किप कर सकते हो। बट गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी बिगनर्स हैं, you know जो भी इस लेवल पे हैं कि उनका जो चैनल है वो मोनेटाइज हो चुका है या फिर उनके जो सब्सक्राइबर हैं वो टेन और फाइव थाउजेंड के अराउंड है, ये वीडियो उनके लिए बहुत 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 ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है।
क्योंकि ऑफकोर्स ऐसे लेवल पे ना आप लोगों को ब्रांड प्रमोशंस आने लगते हैं, collabs आने लगते हैं। सो इसलिए अगर आप ये वाला पार्ट भी देखोगे ना तो आप लोगों के लिए काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। एंड गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि बिल्कुल मत सोचना एंड अपने जो you know fellow YouTubers हैं जो कि इस लेवल पे हैं अभी, उनके साथ भी ये शेयर कर देना, because आपको पता नहीं कि उनको इस वीडियो की कितनी ज़्यादा ज़रूरत हो सकती है। ओके गाइस, तो स्टार्ट करते हैं कोलैब क्या होता है या प्रमोशन क्या होता है, ठीक है। तो गाइस क्या होता है, ब्रांड जो होता है अपने किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए आपके पास आता है, because आपके आ, क्योंकि आपकी ऑडियंस बहुत ज़्यादा होती है, आप लोगों के फॉलोअर्स ज़्यादा होते हैं, तो उन तक रीच करने के लिए वो आपके पास प्रमोशन के लिए आते हैं। सो क्या होता है, ब्रांड आपसे ना डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं करते हैं। कई कई ब्रांड्स होते हैं जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट शायद करते हैं, because अभी तक मुझे डायरेक्ट जो ब्रांड है वो एक ही दो ने कॉन्टैक्ट किया है। एंड इस वीडियो में मैं जितनी भी नॉलेज दूंगी ना वो अपने you know अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से दूंगी, जितना मुझे नॉलेज है या फिर मैंने जितना एक्सपीरियंस किया है वो वाला नॉलेज मैं आप लोगों को देने वाली हूँ, ठीक है। तो मेरे को ना ब्रांड, डायरेक्ट ब्रांड ने ना एक ही दो ब्रांड ने जो है वो मेरे पास आए हैं, अप्रोच किया है मुझे। बाकी मुझे ना एजेंसीज अप्रोच करती हैं। क्या होता है, ब्रांड के एंड क्रिएटर के बीच में होती है एजेंसी, जो कि एक मीडिएटर होता है। एजेंसीज होती है, जैसे कि मैं आप लोगों को कुछ एग्जांपल दे देती हूँ, Black Milk Media, Ice Cube and काफ़ी सारे ऐसे एजेंसीज होते हैं, एम एच एस, काफ़ी सारे ऐसे एजेंसीज होती हैं जो कि ना आपको कांटेक्ट करती हैं और वो ब्रांड के बिहाफ में आप लोगों से बात करती हैं कि उनको Dedicatedvideo चाहिए, integratedvideo चाहिए, तो आप क्या commercials लेंगे, आप हमारे ब्रांड, आप हम, आप इनका ये ब्रांड है, आप इसको प्रमोट, प्रमोट करना है आपको, तो आप क्या commercials लेंगे, ये वो। Don't worry, मैं सब कुछ बताऊंगी, commercials क्या होते हैं, integratedvideo क्या होती है, dedicatedvideo क्या होती है। अभी मैं आपको सिर्फ कोलैब के बारे में बता रही हूँ कि कोलैब आता कैसे आपके पास, ठीक है। तो इस सिचुएशन पे आपके पास कोलैब आता है, ऐसे आपके पास करके कोलैब आता है, ओके। एंड अब कोलैब कितने टाइप के होते हैं? अब collabs होते हैं तीन टाइप के, ठीक है। सबसे पहले होता है बार्टर कोलैबोरेशन। बार्टर कोलैबोरेशन उनके पास आएगा जिनकी अभी you know subscriber growth कम है, थोड़ा सब्सक्राइबर कम है, थोड़ा रीच कम है, बट फिर भी अगर आपको ना ब्रांड को आपका जो कंटेंट है वो अच्छा लग रहा है तो वो आपके पास आते हैं एंड आपसे प्रमोशन करने के लिए बोलते हैं। तो क्या होता है उस सिचुएशन में आपको बार्टर कोलैब वो प्रोवाइड करते हैं कि बार्टर कोलैब जो होता है वो वन रेशियो वन होता है, मतलब कि आप ब्रांड को वीडियो देंगे, ठीक है, एंड ब्रांड आपको प्रोडक्ट देंगे, मतलब आपको जिस प्रोडक्ट का उनको प्रमोशन कराना है वो प्रोडक्ट आपको प्रोवाइड करेंगे एंड आप उनको उसी प्रोडक्ट की वीडियो प्रोवाइड करेंगे। ये हो गया वन रेशियो वन, ठीक है। तो ये हो गया बार्टर कोलैबोरेशन। यहाँ पे मनी का कोई भी लेन देन नहीं होता है, ठीक है।
सेकेंड हो गया पेड कोलैबोरेशन। अब पेड कोलैबोरेशन क्या होता है? वो होता है टू रेशियो वन, मतलब कि जो ब्रांड है वो आपको प्रोडक्ट भी सेंड करेगा, साथ साथ आपको आपकी कमर्शियल भी प्रोवाइड करेगा, मतलब आपको मनी भी करेगा, पेड भी करेगा, ठीक है। एंड आप उनको बदले में वीडियो देंगे, ठीक है। सो ये हो गया कि ब्रांड की तरफ से आपको दो चीज़ें मिलेंगी एंड आपको देनी पड़ेगी सिर्फ वीडियो, ऐसा होता है। लेकिन ये वाला लेवल कब आता है? जब आपकी रीच बहुत अच्छी होती है, आपके you know subscriber growth बहुत अच्छी होती है, तो पेड कोलैब आपको आने लगते हैं, तो इसको बोलते हैं पेड कोलैबोरेशन, ठीक है। थर्ड होता है पीआर। पीआर क्या होता है काफ़ी लोगों को नहीं पता होता है गाइज, मुझे भी नहीं पता था। टू बी ऑनेस्ट ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए ना इसलिए बना रही हूँ क्योंकि इस सिचुएशन से मैंने भी डील किया है, मैं भी इसी सिचुएशन से you know इसी लेवल से मैं भी आई हूँ। क्योंकि क्या होता है ना, जब भी हमें कोई चीज़ पता नहीं होती है कि commercials क्या होते हैं, integratedvideo क्या होती है, dedicated video का वीडियो क्या होती है, सो अगर हमको ना कभी पूछना पड़ जाए ब्रांड से ना, तो हमें बहुत ज़्यादा हेजिटेशन होती है यार कि वो लोग ये सोचेंगे कि बताओ हम क्रिएटर बन गए लेकिन अभी हमें ये भी नहीं पता कि इसका मतलब क्या होता है, राइट। बट सीरियसली हमें क्यों क्यों पता होगा भाई, हमने तो खुद ही स्टार्टिंग करी है ना, अभी हमें कैसे पता हो सकता है ना, हमें तो इन्हीं वीडियो के इन्हीं वीडियो से पता चलेगा ना कि क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ मैंने ना डील करी है, इसलिए मैं सोच रही हूँ कि आप लोगों को मैं ये बता दूँ पहले ही, ताकि आप लोगों को इस सिचुएशन से डील ना करना पड़े। तो पीआर क्या होता है, देखो पीआर में थी मैं कहाँ बताने लगी, ठीक है। तो पीआर क्या होता है, पीआर होता है जस्ट अ गिफ्ट, ठीक है। यहाँ पर आपको मनी नहीं मिलती है, सिर्फ आपको प्रोडक्ट मिलता है। कहाँ से? ब्रांड की तरफ से आपको प्रोडक्ट मिलता है। एंड वो ये भी नहीं कहते हैं कि आपको इसको दिखाना है, बिल्कुल ज़रूरी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बट हाँ गाइस, क्योंकि हमारा हमारे ना एक ह्यूमन नेचर होता है कि हाँ हमें अगर कोई चीज़ अच्छी लगी है तो हम उसके बारे में ज़रूर बोलेंगे, ज़रूर बताएंगे, राइट। सो क्या होता है कि वो हमसे कुछ भी कुछ भी एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते हैं जब पीआर भेजते हैं। पीआर बिल्कुल एक गिफ्ट की तरह होता है कि जैसे एक ब्रांड ने आपको कुछ भेज दिया है, आपको बताना हो बताओ, नहीं बताना हो बिल्कुल मत बताओ, ठीक है। वो कोई एक्सपेक्टेशंस आपसे नहीं रखते हैं, बट फिर भी हम अपनी तरफ से उसे बताते हैं ना, तो वो होता है पीआर। पीआर कैसे किस लेवल पे आता है? जब आपकी जो सब्सक्राइबर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, एंड अगर ठीक है आपके सब्सक्राइबर थोड़ा कम भी हैं, कम भी इन द सेंस हंड्रेड है, सॉरी हंड्रेड के हैं, हंड्रेड एंड फिफ्टी के हैं, फिर भी आपके पास जो है वो पीआर आ सकता है। क्यों? क्योंकि आपकी जो रीच है, आपके जो व्यूज़ हैं, वो आपके you know hundred के और टू हंड्रेड के में अगर जा रहे हैं तब भी आपके पास पीआर आ सकता है, क्योंकि ब्रांड ब्रांड की जो आइज़ रहती हैं ना वो सारे क्रिएटर्स में होती हैं। उनका तो काम ही यही है कि क्रिएटर्स को ढूंढना, किसकी रीच अच्छी है किसकी रीच नहीं है, ये सब वगैरह उन लोग का ये काम ही होता है।
So, अब मुझे
मुझे लगता है कि आप लोगों को ना PR, barter collab and paid collab क्या होता है ये सब समझ में आ गया होगा। सेकंड हम आते हैं यूट्यूब कोलैबोरेशन टर्म क्या यूज़ किए जाते हैं, मतलब इसमें कौन-कौन से टर्म्स ऐसे हैं जो कि यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहला है commercials, फिर है integratedvideo, dedicatedvideo, Negotiable and script, invoice and unlisted link, यही सारी चीज़ें जो, यही सारे टर्म्स जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं। सो गाइस, commercials क्या होते हैं? commercials होता है कि आप कितने पैसे लोगे। बिल्कुल एकदम क्लियर वर्ड्स में अगर मैं बताऊं तो आप कितने पैसे चार्ज करते हो आप अपनी वीडियो के लिए, उसको बोलते हैं commercials, ठीक है, मतलब कि मनी। सेकंड क्या होता है? Integrated video. Integrated video होता है कि आपको आपकी वीडियो रहेगी, कोई भी वीडियो हो वो आपकी रहेगी, लेकिन उसमें हमें चाहिए सिर्फ दो मिनट या एक मिनट का प्रमोशन पार्ट, जो कि यूजुअली आता है। मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ the time आपको Integrated video का नो collabs आते हैं, so most of the time यही आता है integrated video. तो आपकी एक वीडियो अपनी रहेगी, बस आपको उसमें एक या दो मिनट का हमारे ब्रांड का जो है वो प्रमोशन करना है। सो उसको बोलते हैं integrated video. मतलब एक या दो मिनट की कोई आ, कोई ऐड बताना है तो उसको बोलते हैं इंटीग्रेटेड। और dedicatedvideo क्या होती है? Dedicatedvideo होती है कि ब्रांड आपको जो प्रोडक्ट भेज रहे हैं उसके ही बारे में पूरी वीडियो होने वाली होगी, उसको बोलते हैं dedicatedvideo, ठीक है। Integrated video, dedicated video clear हो गया होगा आप लोगों को एकदम, ठीक है। थर्ड क्या होता है? थर्ड नहीं, एक्चुअली फोर्थ, फोर्थ होता है निगोशिएबल, ठीक है। निगोशिएबल क्या होता है? अब कैसे ब्रांड आपसे पूछता है, ठीक है, आपने उसको अपने commercials बताए कि भाई इंटीग्रेटेड के लिए हम इतना लेते हैं, डेडिकेटेड के लिए हम इतना लेते हैं, ठीक है। अब आपको ब्रांड पूछेगा is it negotiable, आपके जो चार्ज है वो निगोशिएबल है, मतलब कि क्या हम इसमें थोड़ा सा मोल भाव कर सकते हैं, सिंपल वर्ड्स में, ठीक है। क्या हम इसमें मोल भाव कर सकते हैं कि अगर आप थोड़ी सी कम चार्ज कर लो, क्योंकि क्योंकि देखो ब्रांड ना आपके पास ऐसे पहुंचते हैं कि हम आपको ना you know long term basis में कोलैबोरेशन देने वाले हैं, तो क्या आप थोड़ा सा कम कर सकते हो, क्योंकि हम लॉन्ग टर्म बेसिस में काम करेंगे तो आप थोड़ा कम कर लो, ये सब वगैरह जब आपसे ब्रांड बात करता है ना तो उसको बोलते हैं निगोशिएबल, ठीक है, कि आपके जो चार्जेस हैं वो कम ज़्यादा हो सकते हैं, एक्चुअली कम ही करवाते हैं वो, ठीक है, कम हो सकते हैं या नहीं, ठीक है। लेकिन अगर आप उनसे बोल दोगे कि नहीं ये निगोशिएबल नहीं है, एकदम फिक्स्ड है, तो फिर वो सोचते हैं, फिर वो बताते हैं, ठीक है। सो ये तो हो गया निगोशिएबल। अब होती है स्क्रिप्ट। स्क्रिप्ट क्या होता है कि जब भी आपके पास, ठीक है, अब आपके पास क्या हो गया, प्रोडक्ट्स आ गए, ठीक है, आपने चार्जेस की भी बात कर ली, ठीक है। अब जब आप वीडियो बनाने जाते हो ना तो क्या होता है, ब्रांड पहले आपसे स्क्रिप्ट मांगता है कि आप हमारे प्रोडक्ट के बारे में क्या-क्या बताने वाले हो, हमें लिख कर दो, ठीक है, कि आप हमारे प्रोडक्ट के बारे में कैसे कैसे बताने वाले हो। वैसे मोस्ट ऑफ द टाइम ना क्या होता है, ब्रांड खुद ही आपको ना स्क्रिप्ट प्रोवाइड कर देता है। स्क्रिप्ट इन द सेंस कि वो ना आपको सिर्फ ना प्रोडक्ट के बारे में सेंड करेंगे कि प्रोडक्ट प्रोडक्ट के बेनिफिट्स क्या हैं, प्रोडक्ट कैसा है, क्या है, ये सब आपको सेंड करेंगे। आपको उसमें अपना you know अपना ऑर्गेनिक जो अपना ऑर्गेनिक वे उसमें ना डालना पड़ता है कि आप अपने ऑडियंस को कैसे बताओगे, कैसे उस हमारे, हमारा जो प्रोडक्ट है उसको you know simple, बहुत सिंपल भाषा में बताऊँ तो आप ऑडियंस को कैसे आ, हमारे प्रोडक्ट को लेने के लिए इन्फ्लुएंस करोगे। बस सिंपल वर्ड यही है कि आप हमारे प्रोडक्ट को लेने के लिए अपने जो फॉलोअर्स हैं, अपने जो सब्सक्राइबर्स हैं, उनको कैसे इन्फ्लुएंस करोगे, ये हमें लिख कर दो कि आप आप हमारे प्रोडक्ट के बारे में क्या क्या बोलने वाले हो, कैसे बोलने वाले हो। तो उसको बोलते हैं स्क्रिप्ट। अब स्क्रिप्ट आपको ना ऐसे पेजेस में नहीं देनी होती है, आपको स्क्रिप्ट देनी होती है you know जैसे आप व्हाट्सएप में मैसेज टाइप करते हो ना तो एक पर्टिकुलर वे होता है कि आ, हम इंट्रो इस टाइप का करेंगे, ठीक है, हम प्रोडक्ट के बारे में ये बोलेंगे, हम पैकेजिंग के बारे में ये बोलेंगे, ठीक है, एंड then हम उसको आ, उसका आउट आउट्रो ऐसा करेंगे, मतलब you know experience हम अपना बताएंगे एंड बिफोर एंड आफ्टर बताएंगे, ये सब आपको उनको लिख के देना पड़ता है। फिर वो अप्रूव्ड करते हैं आपकी स्क्रिप्ट को, उसके बाद आपको वैसे ही वीडियो बनानी होती है, ठीक है। ये हो गया स्क्रिप्ट, ठीक है। नेक्स्ट जो होता है वो होता है अनलिस्टेड लिंक। अब अनलिस्टेड लिंक क्या होता है, कई लोगों को इसमें भी कंफ्यूजन होता है कि अनलिस्टेड लिंक क्या होती है भाई। सो अनलिस्टेड लिंक क्या होता है कि जब आप अपनी वीडियो, मतलब आपने वीडियो बना ली, आपने वीडियो अपलोड कर दी, अपलोड करने के बाद आपको ना तीन ऑप्शन आते हैं, आपको अपनी वीडियो प्राइवेट रखनी है, अनलिस्टेड लिंक में देनी है या फिर पब्लिक करनी है। ये तीन आपको ऑप्शन आएंगे ही आएंगे। मैं यहाँ पे ना स्क्रीनशॉट लगा दूंगी कि कैसे आते हैं। तो ये तीन जो ऑप्शन आते हैं आपको, आप तीनों में आपको डिफरेंस बता देती हूँ। तो अगर आप जब अपनी वीडियो प्राइवेट रखते हो तो सिर्फ आप ही देख सकते हो, कोई दूसरा बंदा उस लिंक, उस you know video को नहीं देख सकता है। सेकंड होती है अनलिस्टेड लिंक। अब अनलिस्टेड लिंक क्या होती है कि आपने जो अपलोड कर दी ना वीडियो, उसकी लिंक आप जिसको भी भेजोगे सिर्फ वही आपकी वीडियो को देख सकता है। तो इसलिए अनलिस्टेड लिंक में आपको वीडियो को डालना होता है एंड सिर्फ आपको ब्रांड को भेजनी होती है। उसके बाद वो अप्रूव करते हैं कि हाँ भाई सब कुछ ठीक है, भला चंगा है, आप इसको पब्लिक कर सकते हो, तब आप जाके उसको पब्लिक करते हो, ठीक है। ब्रांड का अप्रूवल बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपने मन से वीडियो को लाइव पब्लिक नहीं कर सकते हो जब तक वो आपको अप्रूवल नहीं भेजते हैं, ठीक है। सो, क्या होता है कि बीच में अगर उनको कोई चीज़ नहीं पसंद आती है ना तो वो लोग उसको चेंज भी करवाते हैं। सीरियसली मैं बताऊँ, मेरा एक्सपीरियंस ना कुछ कुछ ब्रांड के साथ इतना ख़राब रहा है ना, मैं आपको नाम नहीं लेके बताऊँगी, लेकिन इतना ख़राब रहा है, इतना ख़राब रहा है कि मुझे चार चार पाँच पाँच वीडियो को चार चार पाँच पाँच बार वीडियो को एडिट करना पड़ा है। उनको पता नहीं क्या चाहते हैं ब्रांड्स कि उन लोग को इतना ज़्यादा you know edit करना पड़ जाता है, उन लोग को नहीं पसंद आता है।
और दूसरी चीज़ ये भी है कि कई कई ब्रांड्स के साथ मेरा एक्सपीरियंस इतना अच्छा रहा है कि अगर मैं सिर्फ एक बार you know edit करके एंड भेज देती हूँ ना वीडियो, तो उन लोग तुरंत जो है एक या दो तीन दिन के अंदर जो है वो अप्रूव कर देते हैं। बहुत, एक तो बहुत ज़्यादा टाइम भी लेते हैं ब्रांड्स जो रहते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लेते हैं अप्रूव करने के लिए, बट कुछ ब्रांड्स जो हैं वो एक दिन या दो दिन में अप्रूव कर देते हैं। भाई वो बहुत अच्छा लगता है मुझे, मैं सच बताऊँ तो, ठीक है। अब इसके बाद होता है इनवॉइस, ठीक है। अब क्या होता है इनवॉइस, वैसे मुझे पता है कि कई लोगों को पता है कि इनवॉइस क्या होता है, ठीक है, फिर भी मैं बता देती हूँ कि इनवॉइस क्या होता है। तो जब आपने अपना सब कुछ, आपने वीडियो दे दी, आपने लाइव कर दी, ठीक है, इसके बाद आती है पेमेंट की बारी, आपके पेमेंट की बारी आती है जब, तब उन लोग आपसे इनवॉइस मांगते हैं, ठीक है। इनवॉइस का मैं आपको यहाँ पे फॉर्मेट दे दूँगी या फिर मैं आपको यहाँ पर बता दूँगी कि कैसे इनवॉइस you know बनती है, या फिर एक तो ना उन लोग, मुझे लगता है कि काफ़ी सारे ब्रांड्स ना खुद का इनवॉइस फॉर्मेट आपको भेजते हैं, बस उसमें आपको एडिट करना होता है। एडिट कैसे करना होता है कि आपको अपना जो बैंक डिटेल है वो डालनी होती है, आपकी जो वीडियो थी उसका प्राइस क्या था वो डालना होता है। मतलब समझ लो एक उनके पास एक प्रूफ हो जाता है कि हाँ आपने ये इतना you know charge किया है इस वीडियो में एंड इस वीडियो का आपको, इस वीडियो का आपको इतना पैसा मिलेगा। जस्ट दो तीन दिन के अंदर शायद आपके बैंक में अकाउंट में कब तक वो आ रही है, ये सब ना वो ब्रांड के हिसाब से होता है, ठीक है, उनके जैसे भी टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं उस हिसाब से, ठीक है। एक होता है मीडिया किट। अब मीडिया किट क्या होता है, मीडिया किट भी बहुत ज़्यादा सिंपल सा है, आपको बहुत ज़्यादा you know तड़क भड़क वाला मीडिया किट बता, बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, बस थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना दो। तो क्या होता है, आप कैनवा से बना सकते हो उसको, आप कई सारे ऐसे एडिटिंग ऐप आते हैं जिससे आप मीडिया किट बना सकते हो। बट मैं बताऊँ टू बी ऑनेस्ट मैं बिल्कुल सिंपल रखती हूँ, कुछ भी नहीं करती हूँ मैं सिर्फ। अब मीडिया किट क्या होता है पहले वो तो बता दूँ मैं आपको, ठीक है। तो मीडिया किट क्या होता है कि आपको अपने आपके सोशल जितने भी you know वो हैं, जितने भी आपके सोशल प्लेटफॉर्म में आईडीज़ हैं, लाइक आपका यूट्यूब हो गया, आपका इंस्टाग्राम हो गया, आपका फेसबुक हो गया, मोस्टली तो ये फेसबुक पेज हो गया, मोस्टली यही होते हैं, यही तीन चार होते हैं ना। तो आपके वहाँ वहाँ पर ना कितने फॉलोअर्स हैं, ठीक है, आ, कितने व्यूज़ जाते हैं, ये सब आपको एक एवरेज, ठीक है, एक एवरेज आपको उसमें बताना पड़ता है कि आपके उसमें फॉलोअर्स कितने हैं, ठीक है, आपके इंस्टाग्राम में फॉलोअर्स कितने हैं, आपके यूट्यूब में सब्सक्राइबर कितने हैं, आपके फेसबुक पेज में फॉलोअर्स कितने हैं, ये सब आपको उसमें लिखना होता है। एंड टू बी ऑनेस्ट आप अगर you know आप उसमें ना अपना चार्जेस वगैरह भी लिख सकते हो, आप जितना जो कुछ चाहे ना उसमें लिख सकते हो, बस हाँ थोड़ा सा शॉर्ट रखना पड़ता है, दैट्स इट. सो ये होती है मीडिया किट। आई होप कि आप लोग को सारे यूट्यूब टर्म्स जो हैं वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि क्या कैसा होता है। फिर भी अगर मैं कुछ स्किप कर रही हूँ एंड अगर आप लोगों को कुछ समझना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बता देना, मैं वहीं पर आपको उसका जवाब दे दूँगी, ठीक है। अब आते हैं हम ऑल अबाउट शॉर्ट्स में, ठीक है। शॉर्ट्स वीडियो क्या होते हैं, क्यों बनाना चाहिए, Copyright claim I don't know कितने सारे मुझे क्वेश्चंस आए थे इस बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको ना shorts के बारे में ये बता देती हूँ कि shorts के बेनिफिट क्या है अगर आप shorts वीडियो बनाते हो तो। Shorts वीडियो जो आपने देखा होगा सिक्सटी सिक्सटी सेकेंड्स की जो वीडियो होती है उसे shorts वीडियो कहते हैं, ठीक है। यूट्यूब का जो नया फीचर है उसको बोलते हैं shorts वीडियो। अब क्या होता है उसमें, वो क्यों बनाना चाहिए मैं आपको ये बता देती हूँ। क्या होता है, shorts वीडियो इस समय पे बहुत ज़्यादा चल रहा है, क्योंकि क्या होता है कि जब भी कोई चीज़ नई लॉन्च होती है ना तो उसको बहुत ज़्यादा you know promotion, उसको ना बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, राइट। तो इस समय पे ना यूट्यूब के shorts का भी कुछ ऐसे ही हाल है कि वो अपने shorts वाले जो फीचर है उसको ना बहुत ज़्यादा you know promote करने के लिए वो ना आपकी वीडियोस को ना काफ़ी ज़्यादा वायरल कर देता है, ऐसा होता है। तो आपको shorts वीडियो इसलिए बनाने चाहिए क्योंकि अगर जब आप लॉन्ग वीडियो बनाते हो ना तो उसकी रीच थोड़ा सा अगर कम रहती है ना तो आपके जो shorts वीडियो है उसकी रीच बहुत ज़्यादा होगी। बहुत ज़्यादा इसलिए होगी क्योंकि ज़्यादा लोग, मैं सच बताऊं तो ज़्यादा हमारी ही टेंडेंसी देख लो ना, हम लोग लॉन्ग वीडियो को उतनी ज़्यादा प्रेफरेंस कहाँ देते हैं देते हैं हम shorts वीडियो। जब से वो टिकटॉक वो हुआ है ना, जब से हम you know short video ही देखना पसंद करते हैं, इसलिए तो इंस्टाग्राम ने भी रील्स का जो फीचर है वो लॉन्च कर दिया था। इसलिए शॉर्ट वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है कि आपका जो चैनल है ना वो लोगों तक पहुँचता है आपके shorts वीडियो के ज़रिए, ठीक है। आपका जो शॉर्ट वीडियो होगा ना वो काफ़ी ज़्यादा वायरल करता है, यूट्यूब खुद आप उसको ना वायरल करता है। सो उसके ज़रिए क्या होता है कि जो लोग हैं वो आपके वीडियो को देखते हैं। एंड जैसे हमारी टेंडेंसी होती है ना कि अगर हमने हमें किसी का नो शॉर्ट वीडियो ही अच्छा लगा तो हम उसके ना चैनल पे जाएंगे एंड हम उसकी सारी वीडियोस को, सारी तो नहीं फिर भी मैक्सिमम वीडियोस को हम देखते हैं, क्योंकि मेरी भी ऐसी टेंडेंसी है तो मुझे लगता है मतलब ह्यूमन टेंडेंसी ही होती है ऐसी कि अगर हमें कोई चीज़ अच्छी लगती है तो हम उसके you know page पे जाते हैं एंड हम उसकी सारी वीडियोस देखते हैं। इसलिए शॉर्ट वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, आप हफ्ते में एक या दो शॉर्ट वीडियो ज़रूर से ज़रूर बता बनाओ। अगर ज़्यादा नहीं बना पा रहे हो ना तो फिर भी एक या दो वीडियो ज़रूर बनाओ, ठीक है, शॉर्ट वीडियो। अब होता है कॉपीराइट क्लेम। कॉपीराइट क्लेम आने से सबसे पहले बताऊँ तो मैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। कॉपीराइट क्लेम आने से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपका चैनल डिमोनेटाइज हो जाए या फिर ये ऐसा कुछ कुछ भी नहीं होता है गाइस। बस कॉपीराइट क्लेम आने से क्या होता है, आपका जो वो वीडियो पर्टिकुलर जो वीडियो है वो मोनेटाइज नहीं होता है, उसका आपको पैसा नहीं मिलता है, that's it, बाकी कुछ नहीं होता है। लेकिन हाँ क्या होता है, अगर वो जो वो शॉर्ट वीडियो है ना जिसमें कॉपीराइट क्लेम आया हुआ भी है, फिर भी अगर वो वायरल हो जाता है बहुत ज़्यादा, तो क्या होता है, अभी एक ना यूट्यूब शॉर्ट फंड करके ना आपको shorts के भी अलग से पैसे मिलते हैं। तो उसकी चिंता बिल्कुल मत करना कि अगर वो मोनेटाइज नहीं हुआ है तो उसके पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, नहीं। अगर आप रेगुलर shorts वीडियो बनाओगे एंड वो शॉर्ट वीडियो वायरल हो रहे हैं तो आपको shorts फंड जो है वो ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। मुझे दो तीन महीने मिला है, to be honest hundred dollars मुझे हर महीने मिला है दो तीन महीने।
फिर मुझे नहीं मिला because मैंने शॉर्ट वीडियो बनाना थोड़ा सा कम कर दिया था। एंड uh, इस कारण से ना मुझे वो यूट्यूब shorts फंड है वो अभी तक मतलब अब नहीं मिलता है। हो सकता है कि मैं फिर से बनाना स्टार्ट कर दूँ तो फिर से मिल जाए, बट ऐसा होता है। सो गाइज ये तो हो गया जो मुझे अपनी तरफ से आपको बताना था कि shorts के बारे में क्या है। अब मैं आपके क्वेश्चंस, अब मैं आप लोगों के ना कुछ क्वेश्चंस हैं वो ले लेती हूँ। अगर वो इन टॉपिक से डिफरेंट होंगे तो पक्का से मैं उसका जवाब देने वाली हूँ, ठीक है। तो फटाफट से मैं क्वेश्चंस देखती हूँ। कॉपीराइट क्लेम, देखो कॉपीराइट क्लेम वाला ही आया था, ठीक है। हाँ, do you use tags in shorts video? If yes then कौन से टैग्स लगते हैं? Please take my questions. Okay, to be honest मैं टैग्स यूज़ नहीं करती हूँ, बट मैं ये बिल्कुल भी आप लोगों को नहीं कहूँगी कि आप लोग यूज़ ना करें। टैग्स यूज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मैं कुछ कुछ वीडियो में स्किप कर देती हूँ, बाकी की वीडियोस में करती हूँ। बट शॉर्ट वीडियो का ऐसा है कि जैसे जहाँ पर आपको you know title डलता है ना, वहीं पर hashtag shorts, hashtag YouTube video या YouTube shorts, hashtag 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 makeup shorts या इस टाइप का मैं कुछ भी जो टैग्स हैं वो डाल देती हूँ एंड that's it. वो यार पता है आपका ना बिना ही उसके ना अगर आपकी वीडियो वायरल करना होती है ना उनको तो बिना ही उसके हो ही जाती कोई वीडियो। और मैं सच बताऊँ आपकी वीडियो ना वो ऐसे ही वायरल हो जाएगी बिना टैग्स के भी, क्योंकि ये मेरे साथ हुआ है। बिना टैग्स के भी मेरी कई वीडियो जो है वो वायरल हुई है। तो या टैग आप यूज़ कर भी सकते हो एंड अगर आपको बहुत जल्दी जल्दी मैं करती हूँ ना तो नहीं भी करूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, it's okay. अच्छा, ये मैंने आपको नहीं बताया है कि मैं कैसे you know copyright free music use करती थी। तो मैं क्या करती थी, अगर आप कोई भी ना मैशअप सॉन्ग यूज़ करोगे ना, कोई भी मैशअप यूज़ कर रहे हो तो उसमें कॉपीराइट क्लेम जो है वो नहीं आता है। अगर आप यूट्यूब की लाइब्रेरी से जो है वो सॉन्ग वो यूज़ करोगे ना तो बिल्कुल आपकी वीडियो में कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। एंड अगर आप मैशअप वगैरह यूज़ करते हो ना तो उसमें कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। बाकी के अगर आप सॉन्ग यूज़ करते हो ना तो सब में कॉपीराइट क्लेम आएगा ही आएगा। सो, मैं तो आपको यही बोलूँगी कि अगर आपको शॉर्ट भी मोनेटाइज करने हैं ना तो यूट्यूब की जो लाइब्रेरी में सॉन्ग्स हैं आप वही लगाओ और कुछ मत लगाओ, ठीक है। By which app you make your shorts video? Guys मैं shorts वीडियो ना सिंपल अपने कैमरे से बनाती हूँ, उसी में मैं सब कुछ एडिट कर देती हूँ एंड जस्ट जाके उसमें जो ऑप्शन आता है ना शॉर्ट वीडियो क्रिएट करने का, उससे मैं क्रिएट नहीं करती हूँ कुछ भी। मैं सिंपल अपने मेन कैमरे से उसको बनाऊँगी, उसको एडिट करूँगी, इन शॉर्ट ऐप से मैं उसको एडिट करूँगी, म्यूज़िक भी उसमें डाल दूँगी जो जो मुझे ऐड करना है मैं सब कुछ वहाँ से ऐड करूँगी एंड then वहाँ पे जाके सिर्फ मैं अपलोड करती हूँ, that's it. वहाँ पे मैं क्रिएट यूट्यूब का जो शॉर्ट सेक्शन है मैं वहाँ से उसको एडिट या फिर कुछ भी नहीं करती हूँ, मेन कैमरा से एंड इन शॉर्ट ऐप से मैं एडिट करती हूँ। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यही हैं कि आपके यूट्यूब you know shorts में जो कॉपीराइट क्लेम आता है, तो गाइज़ वो आता ही आपने मुझे देखा होगा। मेरी, मैं आपको अगर यहाँ पे दिखाऊंगी ना कि मेरी पता नहीं कितनी शॉर्ट वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आया है, बट उससे आपके चैनल को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कुछ नहीं होता है आपके कॉपीराइट क्लेम आने से। बट हाँ, अगर आप हटाना चाहो तो वो हटा भी सकते हो, वहाँ पे एक ऑप्शन भी आता है।
हटाना चाहो तो हटा सकते हो, लेकिन मैं बताऊँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कॉपीराइट क्लेम आने से। हाँ, एक क्वेश्चन मुझे कॉपीराइट क्लेम से जो हट के मिला है वो ये कि शॉर्ट वीडियो के वॉच आवर्स मोनेटाइजेशन में इंक्लूड होते हैं या नहीं, क्या शॉर्ट वीडियो के लिए भी वाईटी से पैसे मिलते हैं? Lots of love, love from Odisha. क्या होता है कि मोनेटाइजेशन में आपके जो यूट्यूब के shorts के जो आवर्स है ना, वो मुझे लगता है कि जब आप फीड से देखते हो ना, मतलब फीड से मतलब ऐसे मैं आपको पहले बता देती हूँ, ठीक है। सो जैसे ही हम होम पे जाते हैं ना, तो अगर हम यहाँ से कोई शॉर्ट वीडियो देख रहे हैं तो ये शायद आपका जो आ, है ना वो मोनेटाइजेशन में, इसका जो टाइम है वो मोनेटाइजेशन में इंक्लूड होगा। लेकिन आप पर्टिकुलर ये शॉर्ट वाले सेक्शन पे जाके अगर आप देखोगे ना, अगर आप ये पर्टिकुलर शॉर्ट वाले सेक्शन से जाके देखोगे तो यहाँ से आपका जो वॉच टाइम है वो इंक्लूड नहीं होगा। ऐसा होता है। एंड मोनेटाइजेशन में भी ऐसा है कि अगर आप शॉर्ट वाले सेक्शन में जाके कोई यूट्यूब shorts देख रहे हो ना तो उसमें ऐड नहीं आएगा, जाहिर सी बात है उसमें ऐड नहीं आएगा, ठीक है। ऐड नहीं आएगा तो उसके पैसे नहीं बनेंगे, एज सिंपल एज that. अगर आप उसको यहाँ होम वाले उससे जाके देख रहे हो ना, वहाँ से अगर आप कोई शॉर्ट वीडियो देख रहे हो एंड उसमें ऐड आ रहा है, सिंपल सी बात है जिस शॉर्ट वीडियो में ऐड आ रहा है तो उसका आपको पैसा मिलेगा, जिसमें नहीं आ रहा है उसका पैसा आपको नहीं मिलेगा। That's for the today's video guys. अगर और भी क्वेश्चन मैंने कोई स्किप कर दिए हों तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपको वहीं पर इसका रिप्लाई कर दूंगी। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। I will see you guys in my next video. Till then take care, be happy and bye bye.